भगवान कृष्ण के जनमोटसफ को कृष्ण जनमास्टमी के रूप में मनाया जाता है। कृष्ण जनमास्टमी हर वर्ष भाद परद मास के कृष्ण पक्ष की अश्टमी तिथी को बढ़ती है। इस वर्ष कृष्ण जनमास्ट में 6 सितंबर के दिन बुद्वार को ग्रहस्त जीवन वाले जातक मनाएंगे। वही वैश्णाव संप्रदाय के लोग 7 सितंबर को जनमास्ट में मनाएंगे। आप जानते ही हैं कि बाल गोपाल को बहुत सी चीजे पसंद हैं। जैसे माखन मिश्री, बासुरी, ऐसे ही कृष्ण करहिया लाल को मोर मुकट और मोर पंक बेहद पसंद है। यही कारण है कि वे हमेशा अपने मुकट में मोर पंक लगाए रहते हैं। कृष्ण जन्मास्टमी पे मोर पंक से जुड़े हुए हम आपको कुछ उपाय बताएंगे। जिससे जीवन की कई समस्याओं को दूर किया जा सकता है। जी हां। कृष्ण जन्मास्टमी पे आप यह उपाय करेंगे तो निश्चित ही आपके जीवन में खुशहाली आएगी। जैसे धन वृद्धी के कुछ उपाय है। जो तिशास्ट के अनुसार यदि आप लगातार आर्थिक संकट से घिरे हुए हैं और इसे छुटकारा पाना चाहते हैं तो पांच मोर पंख लें और जन्मास्टमी के दिन भगवान कृष्ण के साथ उनकी भी पूजा करें। अब इन मोर पंखों को 21 दिन तक उसी इस्थान पर रखे रहें। 21 दिन इन हेंती जोरी या धन इस्थान पर रख दें। ऐसा करने से घर में बरकत बनी रहती हैं और धनलाब के नए-णए रास्ते खुल जाते हैं। वास्तु दोश का उपाय वास्तु शास्त के अनुसार यदि आपके घर में किसी तरह का दोश लगा हुआ है तो जनमास्त्मी के दिन अपने घर पर मोरपंख जरूर ले कर जाएं भगवान कृष्ण की पूजा के साथ मोरपंख की पूजा करें और इस मोरपंख को पूर्व दिशा में लगा दे इस उपाय से आपके घर में लगातार वास्तु दोश खत्म होंगे पती पतनी के जगडे जी हाँ जोतिशास्त के अनुसार यदि पती पतनी के बीच हमेशा त भगडे होते हैं तो जनमस्टमी के दिन बैड्रूम में मोरपंख लेकर पूर्व या उत्तरदिशा की दीवार पर लगा दें इस उपाय से दामपत्य जीवन में आ रही अनेक तरह की समस्याएं दूर होंगी और रिष्टों में मधुरता घुल जाएगी दूर होगा केतु का नकारत्मक प्रभाव है तो जनमस्टमी के दिन मोरपंख को बैड्रूम में पश्चिम दिशा की दिवार पर लगाएं इस उपाय से इन पापी ग्रहों के दुशाभाव से राहत मिलती है नकारत्मक गुर्जा दूर होती है और आपको धनलाब होता है अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल जीवांजली को सब्सक्राइब करें